दोस्तों आज का video में हम लोग बात करेंगे, अगर आप अपना कोई भी मोबाइल बेचना चाहते हो या तो Second Hand Mobile खरीदना चाहते हो तो ये video को एकदम स्किप मत करना। स्किप करोगे खुद पछताओगे, क्योंकि मैं Second Hand Mobile बेचता भी हूं और खरीदता भी हूं। तो मैं कुछ डिटेल्स बताऊंगा, कुछ टिप्स बताऊंगा, वो टिप्स को जरूर सुनना। और आप अगर Second Hand Mobile खरीदना चाहते हो या तो अपना मोबाइल किसी को बेचना चाहते हो तो ये गलती कभी मत करना। तो चलो दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। अगर आप ये video पहली बार देख रहे हो तो video को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा video आपको इस चैनल में मिलता रहेगा। तो चलो दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं।
Twelve seconds later.
देखिए दोस्तों, बहुत लोग Second Hand Mobile बेच देते हैं। अपना मोबाइल जब पुराना हो जाता है तो उसको किसी को बेच देते हैं और उसको बहुत लोग खरीदते भी हैं। तो पहले हम बात करते हैं, अगर आप अपना मोबाइल बेचना चाहते हो तो बेचने के टाइम में आप क्या गलती करते हो, और अगर आप खरीदना चाहते हो तो आप थोड़ा सब्र करो, उसके बाद बताऊंगा कि आप भी क्या गलती करते हो।
ठीक है।
तो पहले हम बात करते हैं, अगर आप अपना मोबाइल बेचना चाहते हो तो कैसे बेचोगे, क्योंकि आप अगर बेच दोगे तो आपका पर्सनल डाटा भी लीक हो सकता है। ये बात ध्यान रखना। कैसे होता है मैं बताता हूं। देखो, आप लोग अपना मोबाइल बेचते हो, जब बेचते हो तब क्या करते हो, अपना मोबाइल का डाटा डिलीट कर देते हो, उसको बेच देते हो। बहुत लोग मोबाइल को रीसेट या तो हार्ड रीसेट नहीं करते हैं, ये गलती कभी नहीं करना। देखो, आप जब भी मोबाइल बेचते हो तो आप अपना photo, video, Gmail ID delete कर देते हो, लेकिन इसको बैकअप किया जा सकता है। साधारण सी चीज है, आप अगर उसमें एक सॉफ्टवेयर लगा लोगे तो सब फोटो वीडियो बैकअप आ जाएगा, तो आप फंस सकते हो उसमें। उसके बाद आपसे वो ब्लैकमेलिंग भी कर सकता है। तो हमेशा याद रखना, जब भी आप मोबाइल बेचो एक से दो बार रीसेट, हार्ड रीसेट कुछ भी करके देना, क्योंकि अगर दो बार रीसेट कर लोगे तो आपका डाटा वो बैकअप नहीं कर सकता।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
नॉर्मल इंसान तो बैकअप नहीं कर सकता, उसके लिए बहुत पापड़ बेलना पड़ता है और उसका कोई ट्राई नहीं करता है। ठीक है, अगर आपसे कोई दुश्मनी नहीं है ना तो ऐसा कोई ट्राई नहीं करेगा। ये तो हो गया पहला, अगर आप मोबाइल बेचना चाहते हो। अभी हम बात करते हैं, अगर आप मोबाइल खरीदने जा रहे हो Second Hand Mobile, तो क्या क्या देखोगे, कैसे पता करोगे वो मोबाइल ठीक है या नहीं ठीक है। देखिए, प्ले स्टोर में ऐसा बहुत सारा ऐप है जिसको आप इंस्टॉल करके हर एक चीज चेक कर सकते हो। मतलब उसका प्रोसेसर कैसा है, बैटरी कैसा है, उसका माइक, स्पीकर, कैमरा, साउंड, सब कुछ चेक कर सकते हो। ऐप है, अगर ऐप चाहिए तो मुझे कमेंट करना, मैं उसका लिंक दे दूंगा।
लेकिन एक चीज देखना कि क्या वो मोबाइल चोरी का है, आपको पता नहीं है, आपने खरीद लिया, अभी अभी फ्रॉड हो रहा है क्या पता है। मोबाइल को खरीद लेता है फाइनेंस में और उसके बाद बेच देते हैं। किसी का भी नाम में फाइनेंस में ले लिया, पैसा जरूरत पड़ा, इमरजेंसी, बेच दिया, कम पैसा में बेच दिया, क्योंकि उसने तो उतना पैसा दिया नहीं। पचास हजार का मोबाइल पांच दस हजार देने से आ जाता है, तो उसको पच्चीस तीस हजार में बेच दिया, उसको प्रॉफिट हो गया, लोन पैसा दिया नहीं। और जो खरीदा उसका मोबाइल लॉक हो जाता है। वो कोई भी कंपनी का मोबाइल हो, खाली सैमसंग का नहीं है, दुनिया में कोई भी कंपनी का मोबाइल हो, ऐसे लॉक हो जाता है। उसके बाद आप उसको खोलना मुश्किल हो जाता है। तो पहले उसमें फाइनेंस है क्या अच्छा से चेक करो। दूसरा चीज है, जिससे भी आप मोबाइल ले रहे हो उसका कांटेक्ट नंबर, उसका आधार कार्ड जरूर लेना और बिल डब्बा जरूर लेना, नहीं लोगे तो पछताओगे।
बात तो सही है। <laughs>
क्योंकि देखो आपके साथ अगर फ्रॉड हो जाए तो उसके बाद कुछ करने के मतलब करना सोचना बेकार है, उससे पहले ही करो। देखो अगर वो सही इंसान होगा तो वो आपको बिल भी देगा और आपको उसका नंबर भी देगा और उसका आधार कार्ड भी जेरॉक्स दे देगा, कोई मतलब नहीं। अगर वो सही इंसान नहीं होगा तो ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है। और कोशिश करना रास्ते से कभी मोबाइल मत लेना। इमरजेंसी केस है भाई दो हजार में ले लो, पांच हजार में ले लो, ऐसा कभी भी मोबाइल मत लेना, वो फ्रॉड का ही होगा हंड्रेड परसेंट। लेना है किसी भी रेपुटेड दुकान से लेना है, जाके बिल के साथ लेना है। अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ तो जाके उससे बात कर सकते हो और उसको मोबाइल रिटर्न देके पैसा भी ले सकते हो। अगर कुछ नहीं हुआ तो लीगल एक्शन ले सकते हो। तो कोशिश करना हमेशा बिल और डब्बा हो सके तो लेना, क्योंकि बहुत लोग नया मोबाइल खरीदने का उसका हैसियत नहीं रहता है, जैसे कि उसके पास पैसा नहीं रहता है, कोई पाँच साल छह हजार सात हजार आठ हजार के अंदर अच्छा मोबाइल लेना चाहता है तो ले सकता है। उसके बाद आता है, ये तो हो गया फ्रॉड स्कैम। उसके बाद आता है कि उसमें डिस्प्ले ओरिजिनल है क्या नहीं है, उसको भी अच्छा से चेक करना, क्योंकि डुप्लीकेट डिस्प्ले लगने से वो मोबाइल इतना कैपेबल नहीं होता है, उतना अच्छा नहीं चलता है। डुप्लीकेट डिस्प्ले नहीं लगा हो या तो सब कुछ चेक करना। ऐप है, ऐप इंस्टॉल करो, उसमें सब कुछ डिटेल्स भी दिखाएगा, एक एक चीज टेस्ट करना, उसके बाद जो है आप मोबाइल ले सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ शेयर करना, और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी करना। ठीक है, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।